आओ राष्ट्र का निर्माण करें, हम सब भारत निर्भर भारत बने। मैं हूँ लालचंद सोनी, aajsubahtimes में आप सभी का स्वागत है। प्राकृतिक की दुनिया में आपका स्वागत है। और जिस तरह से आप देख रहे हैं, हमारे जिस समय गर्मी है, बहुत सारे तड़ाके की गर्मी पड़ रही है और धूप भी काफ़ी तेज़ निकल गया है। इस बीच में रिपोर्टिंग करना और आपको बताना कितनी बड़ी जो है समस्या है। आप समझ सकते हैं कि रिपोर्टिंग करना और आपको दिखाना, गर्मी से लपटप और पसीना सिर से लेकर पाँव तक पूरा शरीर गीला गीला। तो आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं प्राकृतिक को लेकर हम आज जो है कितना लापरवाही बरतते हैं। ये गर्मी किस लिए है? इसलिए है कि पेड़ पौधे अधिक या पुराने पेड़ पौधे नहीं हैं। आप समझ सकते हैं गांव में यदि आप रहते हो तो वहाँ पर बड़े-बड़े और मोटे-मोटे पुराने-पुराने पेड़ पौधे लगे होते हैं, अधिक गर्मी नहीं होती है और होती भी है तो हवा का झोंका ऐसा होता है कि गर्मी का एहसास होता ही नहीं। और यहाँ पर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली, बम्बई, कलकत्ता, महाराष्ट्र, आप देख सकते हैं शहरीकृत जहाँ पर है शहरी लोग, वहाँ पर लोग ज़्यादा परेशान क्यों रहते हैं? डायबिटीज़ से, शुगर से, ये मधुमेह से, इसलिए कि वातावरण अच्छा नहीं है। और पेड़ पौधे लगाने से आपको पता है शुद्ध वातावरण मिलता है, अच्छा जो है हवा खाने मिलता है। तो हम सुबह सुबह कहते हैं आहा बहुत अच्छा हवा चल रहा है। जब आप जो है गए पेड़ पौधे लगाएंगे, प्राकृतिक की सौंदर्यीकरण आप बढ़ाएंगे तो आपका भी सौंदर्यीकरण बढ़ेगा। मानव, हर मानव देश दुनिया के सभी लोगों का जो है सौंदर्यीकरण बढ़ेगा, यानी कि आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आप अच्छे निरोग रहेंगे और एक कदम चलना होगा तो आप चार कदम आगे बढ़ेंगे। तो इस समय गर्मी का जो समय चल रहा है बहुत ही, बहुत ही गर्मी है और इसे कहा जाए तो जो है भगवान जो है सबको जो है एक साथ लेकर चलते हैं। कभी गर्मी, कभी छाँव, कभी धूप, कभी बारिश, तो ये सब तो देखने को मिलती है भारत में। और बदलाव पर्यावरण को लेकर जिस तरह से बदलाव होती है, पर्यावरण को लेकर जिस तरह से हमारे आकाश में जो है बदलाव देखी जाती है, सिर्फ भारत ही है। और भारत में सब कुछ पाया जाता है और भारत के लोग बस पहचाने, आत्मनिर्भर भारत बनने के लिए आप खुद ब खुद आगे आइए और खुद ब खुद पहचानिए, क्योंकि देश अपना है, राष्ट्र अपना है और इसे मजबूत करना किसे है, हम सबको ही है। तो इसलिए सभी लोग अच्छे सोचो और अच्छे के सच्चाई के साथ चलो और हमेशा प्राकृतिक की दुनिया और सौंदर्यीकरण का दुनिया, पेड़ पौधे के बारे में अधिक से अधिक सजग होने की ज़रूरत है और लगाइए। पेड़ पौधे लगाने से आपका मनोबल, आपकी ताकत, आपकी सौंदर्यीकरण, धरती माता जगत जननी जितना ठंडक रहेगा उतना ही ठंडी हम सबको अच्छा स्वास्थ्य मिलेगा। तो हम आपको बता दूं कि जो अन्नदाता हैं, जो किसान भाई, सबसे पहले किसान भाई का नमस्कार। और लगातार जिस तरह से आप देखते हैं कि हम सबको शहर तक का अन्न पहुंचाते हैं और खेती कर कर, धूप पसीना, जब सुबह होता है तो खेत में होते हैं और जब दोपहर होता है तब भी वो खेत में होते हैं। और हम सब जो है दोपहर होता है तो घर की तरफ भागते हैं या रास्ते में कोई छाँव होता है तो वहाँ भागते हैं। तो यही सब है। तो आप हमारे चैनल देखते रहिए, हम सामाजिक मुद्दे के साथ आपसे फिर मिलेंगे। आप अपना ख्याल, परिवार और देश का ज़रूर ख्याल कीजिए। तब तक के लिए नमस्कार, गुड मॉर्निंग।
नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।